अस्सलाम वालेकुम बच्चों। बच्चों, आज हम मराठी का पाठ क्रमांक अठारह आमची माया पढ़कर समझेंगे। जना व सलमा या दोघींची खूप मैत्री होती। त्या दोघी एकाच वर्गात वर्गात शिकत होत्या। जना और सलमा ये दोनों गहरी सहेलियां थीं और ये दोनों एक ही क्लास में पढ़ती थीं। त्या दोघींना एकमेकींशिवाय करमत नसे। वो दोनों का दिल एक दूसरे के बगैर कभी भी नहीं लगता था। सलमाचे घर शाळेच्या रस्त्यावर होते। सलमा का घर जो है स्कूल के रास्ते में ही पड़ता था। एके दिवशी सकाळपासून खूप पाऊस पडत होता। पावसाचे पाणी रस्त्यावर जागोजागी साचले होते। एक दिन बारिश का बहुत सारा पानी जो है, बारिश का पानी रास्ते पर बहुत जमा हुआ था। पाऊस थांबल्यावर शाळेत जाताना जना सलमाच्या घराकडे निघाली। जब बारिश रुक गई तो जना जो है सलमा के घर की तरफ निकली। पण पावसामुळे सर्वत्र चिखल झाला होता। लेकिन बारिश की वजह से हर तरफ जो है तो कीचड़ हो चुका था। चालता चालता जनाचा पाय घसरला व ती पडली। चलते चलते ऐसा हुआ कि जना का पैर जो है वो फिसल गया और वो कीचड़ में गिर गई। तिचा गणवेश चिखलाने भरला, दप्तरही चिखलाने भरले। और उसका गणवेश यानी स्कूल का जो यूनिफॉर्म था वो भी कीचड़ में भर गया और उसका जो बैग था वो भी जो है कीचड़ से लथपथ हो गया। शाळा भरण्याची वेळ झाली होती। ती घाबरून रडू लागली। स्कूल के शुरू होने का वक्त हो चुका था, इसलिए सलमा जो है बहुत घबरा गई और वो जो है रोने लगी। ती रडत रडत सलमाच्या घरापर्यंत आली। और फिर वो रोते रोते जो है वो सलमा के घर तक आई।